अगर आप शेयर मार्केट से शेयर बाय और सेल करके पैसा कमाना चाहते हैं तो आपके पास एक demat account होना चाहिए। तो गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको zerodha में online demat account open करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं कि किस प्रकार से आप अपने स्मार्टफोन से अकाउंट ओपन करेंगे एंड वीडियो केवाईसी कैसे कंप्लीट करेंगे, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा, सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो चलिए गाइज बिना देरी किए हुए करते इस वीडियो को शुरू। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। तो गाइज उसके लिए आपको zerodha के online account opening website पे चले आना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके डायरेक्ट इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ का यूजर इंटरफेस कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइज यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा साइन अप नाउ के नीचे enter ten digit mobile number का। आपको गाइज यहाँ पे अपना टेन डिजिट का मोबाइल नंबर इंटर करना है जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो गाइज आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो ओटीपी यहाँ आपको फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पे गाइस योर डिटेल्स का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप कंटिन्यू विथ गूगल से लॉगिन कर सकते हैं या फिर आपको यहाँ पे अपना name and email ID enter करना होगा। तो चलिए अभी हम मैनुअली यहाँ पे नेम और ईमेल आईडी इंटर कर देते हैं। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको यहाँ पे ओटीपी इंटर करना है। तो हमारा ओटीपी आ गया। ओटीपी फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज गाइस आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा। लेट्स स्टार्ट योर पेन का आपको यहाँ पे अपना पेन नंबर इंटर करना है और पेन कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। पहला स्टेप आपका कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे आपको सेवन स्टेप कंप्लीट करना है। अब गाइज नेक्स्ट पेज आपके सामने पे अकाउंट ओपनिंग फी का, तो zerodha में अकाउंट ओपन करने का आपको दो सौ का पेमेंट पे करना होगा। उसके लिए गाइज आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिया गया है कि आप किस किस मेथड से पेमेंट कर सकते हैं। आप यूपीआई से कर सकते हैं, कार्ड या नेट बैंकिंग या वॉलेट से भी कर सकते हैं। पेमेंट पे करना होगा, उसके बाद आपका अकाउंट ओपन होगा। चलिए अभी हम अपना यूपीआई आईडी यहाँ पे इंटर कर देते हैं। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक चेक बॉक्स दिखेगा तो उस पर टिक कर देना है और पे एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। पेमेंट प्रोसेसिंग होने लग जाएगा। आपके यूपीआई पे एक नोटिफिकेशन सेंड किया जाएगा तो वहां से जाके आपको पेमेंट पे कर देना है, फोन पे, गूगल पे या फिर पेटीएम के। तो सक्सेसफुली हमारा पेमेंट कंप्लीट हो गया है। अब वापस से हम उसी पेज पे चले जाते हैं। यहाँ पे गाइज आपको कुछ नहीं करना, थोड़ा सा वेट करना है। अब आपके सामने नेक्स्ट स्टेप आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आधार केवाईसी डिजी लॉकर का ऑप्शन आ गया। अब यहाँ पे गाइज आपको कंटिन्यू टू डिजी लॉकर पे क्लिक करना है। तो सिंपली आपको यहाँ पे कंटिन्यू टू डिजी लॉकर पे क्लिक कर देना है। अगला पेज आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर इंटर करना है, कैप्चा फिल करना है एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा तो ओटीपी यहाँ पे फिल करना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। यहाँ आपसे आपके डिजी लॉकर का सिक्योरिटी पिन मांगेगा, अगर आपने डिजी लॉकर जब क्रिएट किया होगा उस समय आपको एक सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन क्रिएट करना पड़ता है। अगर आपने अभी तक अपना डिजी लॉकर नहीं बनाया है तो उसके लिए हमने एक अलग सी वीडियो बनाई हुई है कि आप फर्स्ट टाइम किस प्रकार से डिजी लॉकर बना सकते हैं। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस वीडियो को आप बाद में देख सकते हैं। अभी हम अपना सिक्योरिटी पिन इंटर करेंगे एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पेज आपके सामने आएगा तो आपको यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके सामने गाइस सक्सेस का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना, थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। आपके सामने नेक्स्ट पेज रीडायरेक्ट ओपन होगा। तीसरा स्टेप हमारे सामने ओपन होकर आ गया। तो यहाँ पे आपको कुछ पर्सनल डिटेल्स फिल करना है, जैसे कि आपका मैरिड हो गया या नहीं, सिंगल है, मैरिड है, फादर्स का फर्स्ट नेम, फादर्स का लास्ट नेम, मदर्स का फर्स्ट नेम, मदर्स का लास्ट नेम इंटर करेंगे। पेज को थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे बैकग्राउंड में अपना एनुअल इनकम इंटर करना है। यहाँ पे आपको नीचे funds and security settlement preference पे क्लिक करना है। नीचे आपको ट्रेडिंग एक्सपीरियंस का ऑप्शन दिखेगा तो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है कि आपका ट्रेडिंग में कितना एक्सपीरियंस है, न्यू है या फिर वन से फाइव ईयर, फाइव ईयर से टेन ईयर्स, तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद गाइज नीचे आपको ऑक्यूपेशन दिखेगा तो ऑक्यूपेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ सेलेक्ट करेंगे कि आप क्या करते हैं, बिजनेस है, प्रोफेशनल है या फिर पब्लिक सेक्टर है, स्टूडेंट है या फिर अदर्स का भी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। तो जस्ट हम अदर्स सेलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा are you a politically exposed person, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे नो सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पेज गाइज आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होकर आ जाएगा, लिंक यूजिंग आईएफएससी और लिंक यूजिंग यूपीआई आईडी। यहाँ पे आपको अपना एक बैंक अकाउंट लिंक करना होगा जिससे आप फंड को ऐड एंड विड्रॉल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने ब्रांच का आईएफएससी कोड डालना है, ब्रांच का आईएमएससीआर कोड डालना है, ये आपको पासबुक में मिल जाएगा देखने के लिए। एंड आपको अपना अकाउंट नंबर इंटर करना है, एक बार अकाउंट को कंफर्म करना है। अकाउंट का डिटेल्स फिल करने के बाद गाइस आपको यहाँ पे एक बॉक्स दिखेगा, एक बॉक्स यहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे दिखेगा और आपको नीचे भी यहाँ एक बॉक्स दिख जाएगा। आपको गाइस सारे बॉक्स पे टिक करना है और नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है। तो गाइस आपके सामने नेक्स्ट पेज वेब वेरिफिकेशन का कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। व्हाइट पेपर में कुछ इस प्रकार से जो नंबर दिख रहा है उसको लिख के अपना कैमरा ऑन करके एक सेल्फी कैप्चर होगा, ऐसे दिखाना है। चलिए हम अभी अपना जो नंबर है उसको कैप्चर कर लेते हैं। तो गाइस देख सकते हैं हमने कैप्चर कर लिया। अब उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर फिर से रीटेक करना है तो आपको रेडो पे क्लिक करना है। अब गाइस अगला जो स्टेप है कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा अपलोड डॉक्यूमेंट्स का। अब आपको यहाँ पे इनकम प्रूफ एक अपलोड करना है। इनकम प्रूफ में आपको ऑप्शन दिया गया है, आप यहाँ पे bank statement, latest salary slip या फिर आईटीआर, इन सबको आप किसी को भी अपलोड कर सकते हैं। तो जैसे कि अभी हम बैंक स्टेटमेंट सेलेक्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे गाइस आपको अपलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा तो आपको इस पे क्लिक करके बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर लेना या फिर आपने जो भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया उसको अपलोड कर लेना है। नीचे आपको सिग्नेचर का ऑप्शन दिख रहा होगा तो आपको यहाँ से अपना सिग्नेचर अपलोड कर लेना व्हाइट पेपर पे सिग्नेचर करके। और यहाँ पे आपको पैन कार्ड का फ्रंट पेज का कॉपी अपलोड करना होगा। अब हमारा पैन कार्ड भी अपलोड हो गया। तो गाइज इस प्रकार से आपको अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लेना। आपका डॉक्यूमेंट्स पीडीएफ फॉर्मेट में ही अपलोड होगा तीनों डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद आपको नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा तो आपको सिंपली यहाँ कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। नेक्स्ट पेज आपके सामने नॉमिनी का आ जाएगा तो आप यहाँ से नॉमिनी ऐड कर सकते हैं या फिर इसको बाद में भी कर सकते हैं। अभी हमने नॉमिनी ऐड नहीं किया, स्किप कर दिया। तो अब आपको यहाँ पे लास्ट जो करना है ई साइन करना है। आपको यहाँ पे ई साइन का ऑप्शन दिख रहा होगा तो आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का बॉक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको तीन बॉक्स देखने के लिए मिल जाएगा। तीनों बॉक्स पे जैसे आप टिक करेंगे तो आपको यहाँ पे साइन नाउ का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। रीडायरेक्ट आपको नेक्स्ट पेज में इंटर कर देगा एनएसडीएल के पेज में। यहाँ पे गाइज आपको इस बॉक्स पे टिक करना है। टिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर इंटर करना है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। आपके आधार कार्ड से लिंकेड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो ओटीपी यहाँ पे आपको फिल करना है। उसके बाद आपको वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर से एक फॉर्म आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा, तो आपको इसको कुछ नहीं करना है। नीचे फिर से आपको साइन नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपको फिर से गाइस सेम प्रोसेस अपनाना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। पेज लोड लेगा थोड़ा सा, तो आपको वेट कर लेना है। तो देख सकते हैं guys document sign it successfully का मैसेज आ गया। अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। demat account ओपन हो ही चला है। यहाँ पे देख सकते हैं इक्विटी लोडिंग ले रहा है। अब गाइज आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको बस फिनिश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं congratulation your application is complete. Verification of the application call take up to बहत्तर hours at the exchanges bets your KYC status. आपका अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ पे बहत्तर घंटे का वेट करना, उसके बाद आपका जो केवाईसी का वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कंप्लीट होगा आपके email ID and mobile number पे आपका आईडी और पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा। लॉगिन आईडी और पासवर्ड, लॉगिन आईडी और पासवर्ड आ जाता है। उसके बाद गाइस आ जाना है आपको प्ले स्टोर में और वहां से आपको kite बाय zerodha का एप्लीकेशन जो है जिससे आप ट्रेड वगैरह ले सकते हैं, शेयर बाय और सेल कर सकते हैं, उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट क्लिक करके इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल कर लेने के बाद आपको ओपन करना है इसको। यहाँ से आपको लॉगिन टू kite पे क्लिक करना है और अपना यूजर आईडी और पासवर्ड इंटर करके लॉगिन कर जाना है। आपको शेयर बाय और सेल किस प्रकार से करना है वो अलग वीडियो में बताएंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से zerodha में आप अपना demat account open करना सीख गए होंगे। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर ले। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ गाइस, अभी के लिए बेस्ट ऑफ लक फ्रेंड्स।